जब भी दुनिया के सबसे बड़े सांपों का जिक्र आता है तो दिमाग में एनाकोंडा और पायथन जैसे विशालकाय अजगरों की इमेज उभरती है। मगर यदि मैं आपसे कहूं कि सदियों पहले ये धरती एक ऐसे भारी और भीमकाय सांप की साक्षी रह चुकी है जिसके आगे ये एनाकोंडा और पायथन तो दूध पीते बच्चे हैं। एक ऐसा सांप जो धरती पर रहकर अपने फन से बादल छू सकता हो, तो आप क्या कहेंगे? जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ titanoboa नाम के महाविनाशक सांप की। आज के इस वीडियो में इस सांप के अस्तित्व की पड़ताल करने वाले हैं, साथ ही इससे जुड़े कुछ बहुत ही रोमांचक फैक्ट्स पर भी रोशनी डालेंगे। आप बस वीडियो को छोड़कर कहीं जाइएगा नहीं, ये वीडियो आपके रोंगटे खड़े कर देने के लिए तैयार है। titanoboa snake. आज से करीब छह करोड़ पचास लाख साल पहले जब डायनासोर्स का खात्मा हुआ तो धरती पर एपेक्स प्रेडेटर्स की जगह खाली हो गई। फूड चेन की टॉप स्पेस को फुलफिल करने के लिए किसी को तो आगे आना ही था। ऐसे में मोर्चा संभाला मैमल्स और रेप्टाइल्स ने। डायनासोर्स के विनाश के बाद जो जीव बच गए थे उनके पास बढ़िया मौका था फलने, फूलने, फैलने और विकसित होने का। यही वो समय था जब दुनिया के सबसे खतरनाक रेप्टाइल titanoboa snake अस्तित्व में आए। titanoboa गैरेंगुटान प्री हिस्टोरिक snake था जो सांपों की बोआ फैमिली से बिलोंग करता था। बोआ फैमिली में वो सांप आते हैं जो साइज में बहुत ज्यादा बड़े और बिना जहर वाले होते हैं। मेनली बोआ फैमिली के सांप अमेरिकन कॉन्टिनेंट में पाए जाते हैं, यानी सांप को आज के जमाने के बोआ कंस्ट्रिक्टर और एनाकोंडा का पूर्वज माना जा सकता है। ये सांप अपने समय का बहुत ही खूंखार और जानलेवा शिकारी माना जाता था, जिसकी दहशत पूरी धरती पर थी। Time period when they used to live on earth. जैसे कि हमने बात की, इन सांपों का उदय डायनासोर्स के बाद हुआ, यानी डायनासोर्स के साथ इनका कोई संबंध नहीं रहा। वैज्ञानिक मतों के मुताबिक ये सांप आज से करीब छह करोड़ साल पहले हुए और करीब पचास लाख सालों तक इन्होंने धरती पर राज किया। इस टाइम पीरियड को पैलियोसीन पीरियड कहा जाता है। Places where they used to live. हमने अभी अभी जाना है कि ये आज के समय के एनाकोंडा के पूर्वज रहे हैं, तो जाहिर सी बात है जहां आज एनाकोंडा पाए जाते हैं वहीं इन सांपों का भी बसेरा हुआ करता था, यानी अमेरिका। धरती के सबसे पहले, सबसे विशाल, सबसे घने और सबसे ज्यादा विविधता भरे जंगल Amazon को साउथ अमेरिका की शान माना जाता है। इसी जंगल में इन सांपों का बसेरा था और आतंक भी। When did these snakes discovered? विज्ञान तथ्यों और प्रमाण के आधार पर ही अपनी राय कायम करता है। ऐसे में जाहिर है titanoboa के अस्तित्व के प्रमाण भी कहीं ना कहीं मिले ही होंगे। जी हाँ, जरूर मिले। साल दो हज़ार नौ में नॉर्थ ईस्ट कोलंबिया में मौजूद सेरेजॉन फॉर्मेशन की कोयले की खदानों ने धरती पर कभी रहे इन सांपों की मौजूदगी के प्रमाण दिए। यहाँ पाए गए फॉसिल्स की शुरुआती जांच में इन्हें किसी विशालकाय मगरमच्छ के फॉसिल्स करार कर दिया गया था, मगर फिर माना गया कि ये फॉसिल्स किसी मगरमच्छ के नहीं बल्कि एक सांप के हैं, और कोई ऐसा वैसा सांप नहीं, अब तक का दुनिया का सबसे बड़ा titanoboa. Size of titanoboa.
हम बार बार कह तो रहे हैं titanoboa दुनिया का सबसे बड़ा सांप था, मगर क्या आपको इसकी साइज का अंदाजा है? कोल माइन से मिले फॉसिल्स की स्टडी ये titanoboa की साइज का अनुमान लगाया गया है। ये जानकर आपके होश उड़ जाएंगे कि ये सांप करीब करीब तेरह मीटर यानी लगभग तैंतालीस फीट लंबे हुआ करते थे। बाप रे! आज के समय के एनाकोंडा की एवरेज साइज केवल पंद्रह से बीस फीट होती है, यानी titanoboa एनाकोंडा से दो गुने से भी ज्यादा लंबे हुआ करते थे। आज तक सबसे बड़ा एनाकोंडा भी उनतीस फीट का ही पाया गया। आप इसी बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि अपने वक्त में titanoboa की कैसी दहशत हुआ करती होगी, और इनकी चौड़ाई सुनकर तो आपके कान खड़े हो जाएंगे। इन सांपों का डायमीटर करीब तीन फीट हुआ करता था, यानी एक अंदाजा लगाया जाए तो फिफ्थ क्लास का एक बच्चा पूरा का पूरा इस सांप पर हॉरिजॉन्टली लेट सकता है। वहीं अगर इनके वजन की बात की जाए तो ये करीब एक हज़ार एक सौ पैंतीस किलोग्राम वजनी हुआ करते थे, यानी आज के एनाकोंडा से करीब साढ़े चार गुना ज्यादा भारी। मेरा ख्याल है अब titanoboa की साइज को लेकर आपके मन में कोई दुविधा, कोई डाउट बाकी नहीं रह गया होगा। हालांकि कुछ वैज्ञानिकों का ये मानना भी है कि सांपों के फॉसिल्स मिलना बहुत मुश्किल होता है। ऐसे में बहुत मुमकिन है कि titanoboa इस अनुमानित साइज से भी बड़ा हो। भगवान का शुक्र है ये सांप अब जीवित नहीं है। Titanoboa's love with water bodies. हो सकता है कि इतनी बड़ी साइज के बहुत से फायदे होते हो, मगर कुछ नुकसान भी तो होते ही है। माना जाता है कि titanoboa को अपनी बड़ी साइज की वजह से जमीन पर चलने में या मूव करने में बहुत प्रॉब्लम हुआ करती थी, इसलिए वो अक्सर पानी में किसी दलदल या नदी के अंदर ही ज्यादातर वक्त बिताते थे। यहाँ उन्हें एक जगह से दूसरी जगह मूव करने में आसानी होती थी। आज titanoboa के वंशज कहे जाने वाले एनाकोंडा में भी यह आदत देखी जाती है। एनाकोंडा भी अपना ज्यादातर वक्त पानी में ही पड़े पड़े बिताते हैं। Hunting techniques of titanoboa. ये एनाकोंडा और बोआ कंस्ट्रिक्टर्स की तरह ही बगैर जहर वाले सांप थे, इसलिए इनकी हंटिंग टेक्निक्स भी इन सांपों से बहुत हद तक मिलती जुलती थी। ये सांप पानी में या पेड़ पौधों के बीच खुद को छिपा लेते थे ताकि इनका शिकार इन्हें देख ना सके, और फिर मौका मिलते ही ये अपने शिकार पर झपट पड़ते थे। इस झपट्टे में इनका विशालकाय जबड़ा और पिछले दांत बड़े कारगर होते थे। शिकार को पकड़ने के बाद ये उसके चारों तरफ पूरी तरह से लिपट जाते थे और उसे पूरी ताकत से दबा देते थे। ये दबाव लगभग चार सौ पी एस I के आसपास होता था। इतना प्रेशर किसी भी जानवर की हड्डी का पाउडर बनाने के लिए काफी है। क्रशिंग की इस प्रोसेस को कंस्ट्रिक्शन कहा जाता है। ये सांप कंस्ट्रिक्शन की इस प्रोसेस को तब तक जारी रखते हैं जब तक कि शिकार की दम घुटने से या हार्ट बीट रुकने की वजह से मौत ना हो जाए। जब शिकार सांस लेना बंद कर देता था तो ये अपना बड़ा सा जबड़ा खोलकर उसे साबुत यानी पूरा का पूरा निगल जाते थे। मॉडर्न डे के एनाकोंडा और बोआ कंस्ट्रिक्टर भी शिकार का यही तरीका अपनाते हैं। Diet of titanoboa. जितना बड़ा इस सांप का आकार है उस हिसाब से जाहिर है इसकी डाइट भी बहुत ज्यादा होती थी। जैसा कि हमने बात की, ये ज्यादातर वक्त पानी में ही बिताते थे। ऐसे में इनके शिकार भी मेनली मरीन क्रिएचर्स ही हुआ करते थे।
बड़ी मछलियां, रेप्टाइल्स और क्रोकोडाइलोमॉर्फा जैसे जीव इनके शिकार की लिस्ट में शामिल रहते थे। क्रोकोडाइलोमॉर्फा उस वक्त के बहुत बड़े बड़े क्रोकोडाइल हुआ करते थे, जो आज के क्रोकोडाइल्स की तुलना में कई गुना बड़े थे। How did Titanoboa grow so big? जैसा कि हम जानते हैं कि रेप्टाइल्स कोल्ड ब्लडेड क्रिएचर्स होते हैं, titanoboa भी इनसे अलग नहीं थे। और आज के मौजूद कोल्ड ब्लडेड क्रिएचर्स के बारे में स्टडी करने पर पता चलता है कि ऐसे क्रिएचर्स की साइज और एक्टिविटी उनके माहौल के टेम्परेचर पर डिपेंड करती है। दरअसल कोल्ड ब्लडेड क्रिएचर्स हम इंसानों की तरह अपने शरीर के टेम्परेचर को कंट्रोल नहीं कर सकते, यानी अगर बाहर का टेम्परेचर ज्यादा है तो इनका शरीर गर्म होने लगता है और अगर बाहर का टेम्परेचर कम है तो इनका शरीर ठंडा होने लगता है। इसलिए धरती के जिन हिस्सों में तापमान ज्यादा होता है वहां पाए जाने वाले कोल्ड ब्लडेड क्रिएचर की साइज भी कंपैरेटिवली ज्यादा होती है और वो हाईली एक्टिव भी होते हैं। अगर इसे हम धरती के ग्लोब से समझने की कोशिश करें तो आप देखेंगे कि इक्वेटर के आसपास दुनिया के ज्यादातर बड़े कोल्ड ब्लडेड क्रिएचर्स रहते हैं, क्योंकि यहाँ टेम्परेचर सबसे ज्यादा होता है। इक्वेटर से जैसे जैसे हम दूर पोल्स की तरफ जाते हैं तापमान गिरता जाता है और इसलिए कोल्ड ब्लडेड क्रिएचर्स की साइज छोटी होती जाती है। जब धरती से एस्ट्रॉइड टकराया था और डायनासोर सहित धरती के लगभग पिचहत्तर प्रतिशत प्रजातियां समाप्त हो गई थी, उस समय धरती का तापमान आज के मुकाबले में पंद्रह से बीस डिग्री सेल्सियस ज्यादा हुआ करता था। ये गर्म और ह्यूमिड क्लाइमेट रेप्टाइल्स के लिए बड़ा अनुकूल था और इस दौरान वो तेजी से विकसित हुए। titanoboa भी उन्हीं में से एक थे। ये अमेरिका के जंगलों के उन हिस्सों में विकसित हुए जहां से इक्वेटर होकर गुजरती थी। वैज्ञानिकों के मुताबिक उस समय Amazon जंगलों का तापमान बत्तीस से पैंतीस डिग्री सेल्सियस के आसपास हुआ करता था, तो आज के समय के तापमान से करीब आठ से दस डिग्री सेल्सियस ज्यादा था। यानी titanoboa के लिए Amazon का मौसम ग्रो करने के लिए सबसे मुफीद था और इसलिए वो बढ़ता ही रहा और भयानक दानव के आकार में तब्दील हो गया। How did Titanoboa go extinct? अगर ये सांप इतना बड़ा था तो जाहिर है इसे कोई हरा तो नहीं सकता था, ना कोई इसका शिकार कर सकता था। ऐसे में सवाल उठता है कि फिर ऐसा क्या हुआ कि ये सांप विलुप्त हो गया। वैज्ञानिक इसके कई कारण मानते हैं, मगर उन सब में सबसे मुख्य कारण क्लाइमेट चेंज ही है। धरती समय के साथ धीरे धीरे ठंडी हो रही थी और गिरते टेम्परेचर के साथ titanoboa एडजस्ट नहीं कर पाया। बढ़ती ठंड इस सांप की सबसे बड़ी समस्या बन गई और धीरे धीरे titanoboa का अस्तित्व इतिहास में विलीन हो गया। हालांकि कुछ वैज्ञानिकों द्वारा सुझाई गई थ्योरी के मुताबिक इस बात की आशंका जताई जाती है कि titanoboa और इस तरह के दूसरे रेप्टाइल्स का फिर से उदय हो सकता है, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से धरती का टेम्परेचर एक बार फिर बढ़ रहा है। अगर तापमान इसी तरह से बढ़ता रहा तो मौजूदा रेप्टाइल्स की साइज और एक्टिविटीज भी बढ़ती जाएंगी और हो सकता है कि दुनिया एक बार फिर titanoboa का कमबैक देख सके।
तो देखा आपने कैसे दुनिया के सबसे बड़े सांप का उदय हुआ और कैसे उनका खात्मा भी हो गया। आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर दे और मुझे कमेंट में इस बारे में अपनी राय जरूर दीजिएगा कि यदि ये सांप वापस आ गया तो धरती के क्या हाल होंगे। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर दे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि हमारे नोटिफिकेशंस आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए।